नमस्कार मित्रों, जैसा कि आपको पता है हम लोग Indianpolity कर रहे हैं। आज Polity के अंदर हम लोग करेंगे राज्य के नीति निर्देशक तत्व, लेकिन उससे पहले हम लोग मौलिक अधिकार के कुछ प्रश्न जो हमारे छूट गए थे उसको करते हैं। ठीक है, तो आइए बढ़ते हैं मौलिक अधिकारों की प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर छः देखते हैं। देखिए प्रश्न नंबर छः ये कहता है कि भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक प्रदान किया जाता है, मौलिक अधिकार प्रदान किया जाता है। तो देखिए बारह से पैंतीस के बारे में है इसका जिक्र, और बारह से पैंतीस इसका बिल्कुल सही विकल्प हो। तो देखिए इसका जो विकल्प हो जाएगा वो बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, एक्सप्लेनेशन देखते हैं। देखिए भारतीय संविधान में भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक का अधिकारों का वर्णन किया गया है। वर्तमान में कुल छः मौलिक अधिकारों के बारे में बात कही गई है। प्रश्न बढ़ते हैं सात की तरफ। कहा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो संवैधानिक प्रावधानों को संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है, तो वो है हमारा धारा तेरह। देखिए धारा तेरह क्या है मैं बता दूं आपको। धारा तेरह में ये, अनुच्छेद तेरह में ये कहा गया है कि कोई भी ऐसे कानून नहीं बनाया जाएगा जिसकी वजह से मौलिक अधिकार न्यूनतम हो जाए या मौलिक अधिकार बिल्कुल जीरो हो जाए। तो ऐसा कोई भी कानून नहीं बनाएगा संसद जिससे मौलिक अधिकार न्यूनतम हो जाए या जीरो हो जाए। तो ये धारा अनुच्छेद तेरह में कहा गया है। देखिए यही बात आपको यहाँ पे दिखाई जाएगी कि अनुच्छेद तेरह में यह प्रावधान किया गया है कि संघ एवं राज्य कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो भाग तीन में प्रदत्त मौलिक अधिकारों को छीनता हो या उसको न्यूनतम करता हो। यदि कोई कानून मौलिक अधिकारों को उल्लंघन में बनाया गया है तो वह कानून उल्लंघन की मात्रा तक शून्य होगा। अनुच्छेद बत्तीस जो है वो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस है वो केंद्र और राज्यों द्वारा बनाई गई शक्तियों का विस्तार है। अनुच्छेद तीन सौ जो छब्बीस है वो लोकसभा एवं विधानसभा का निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर होना बताता है। ठीक है, प्रश्न नंबर आते हैं आठ में कहा गया है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह का जो मुख्य उद्देश्य है वो निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में संविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित करना है। पहला क्या राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत है, या आपका मौलिक कर्तव्य उपरोक्त सभी। तो डी इसका बी विकल्प बिल्कुल सही है, मौलिक अधिकार जो अभी हम लोगों ने बताया था कि अनुच्छेद तेरह ये कहता है कि किसी भी प्रकार का अधिकार बनाया जाएगा, ऐसा कोई भी अधिकार नहीं बनाया जाए, ऐसा कोई भी कानून ना बनाया जाए जिसके अंतर्गत मौलिक अधिकार जो हमारा है उसको वो न्यूनतम हो जाए या शून्य हो जाए। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नौ की तरफ। नौ नंबर का प्रश्न कहता है कि भाई भारतीय संविधान में समता और समानता का पांच अनुच्छेद दिए गए हैं, ये किसके अंतर्गत आता है। देखिए मैं आपको बता दूं, जो चौदह से लेकर अट्ठारह तक है वो समता समानता के अंतर्गत आता है। पंद्रह से लेकर आपको जो उन्नीस तक का है ये तो चौदह से अट्ठारह में ही आ जाएगा, सोलह से बीस भी इसी में आ जाएगा। वो दूसरा जो है वो उन्नीस से लेके बाईस तक का है। ठीक है ना।
देखिए तो 20 का इसका जो विकल्प हो जाएगा वो सी सही है। आइए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। देखिए, भारतीय संविधान में जो समता और समानता के अधिकार के बारे में है वो पांच अनुच्छेद द्वारा अनुच्छेद चार चौदह से अनुच्छेद अट्ठारह के तहत प्रदान किया गया है। अनुच्छेद चौदह है विधि के समक्ष समता, अनुच्छेद पंद्रह धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग के आधार पर, स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध कहता है। अनुच्छेद सोलह है लोक नियोजन के विषयों में अवसर की समानता। अनुच्छेद सत्रह है अस्पृश्यता का अंत। अनुच्छेद अट्ठारह है उपाधियों का अंत। ठीक है, प्रश्न नंबर दस कहते हैं कि समानता का अधिकार संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किसके अंतर्गत दिया हुआ है? समानता का अधिकार। तो देखिए समानता का अधिकार आपके किसके अंतर्गत आता है? पहला नंबर है इसमें समता और समानता आपको पता ही है, चौदह में भी आता है, चौदह से अट्ठारह तक के इसके बारे में जिक्र है। लेकिन आप देखेंगे चौदह भी है यहाँ पर, पंद्रह भी हो जाएगा, सोलह भी हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर दो, तीन और चार हो जाएगा। दो, तीन, चार, ऑप्शन नंबर सी आपको दिखाई दे रहा है, यही इसका विकल्प सही है। देखिए समता का, समानता का जो अधिकार है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह एवं अट्ठारह के अंतर्गत समाहित है। अनुच्छेद तेरह में मूल अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियों के मुख्य अधिकारों के उल्लंघन की मात्रा तक शून्य होने से संबंधित के बारे में बताया गया है। ठीक है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद में कौन विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? वो है अनुच्छेद चौदह। अनुच्छेद चौदह लगाता है। ठीक है, इसके बारे में संविधान का अनुच्छेद चौदह विधान सत्ता पर नियंत्रण लगाता है। यह उपबंध करता है कि किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समानता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं किया जाएगा। प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो नागरिक हो या विदेशी हो, सब पर अधिकार लागू होगा। आते हैं बारह नंबर का प्रश्न, निम्नलिखित में से भारत के संविधान का कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो कानून के समक्ष समानता से संबंधित है? वो आर्टिकल नंबर चार सी है, चौदह। संविधान में किस अनुच्छेद में कानून का समान संरक्षण या जिसको बोलते हैं प्रावधानिक है, वो है आर्टिकल चौदह। देखिए क्या है, विधि के नियम या कानून का अधिराज्य का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए न्याय तंत्र। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। आते हैं, देखिए इसके बारे में देखते हैं। विधि के नियम या कानून का अधिराज्य का तात्पर्य है कि सभी के लिए एक कानून तथा सभी के लिए एक न्याय न्याय तंत्र। विधि का नियम या समान अर्थ यह है कि देश के कानून के समक्ष सभी नागरिक समान हैं तथा कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है। साथ ही कानून किसी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, लिंग के आधार पर विभेद नहीं कर सकता है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के तहत अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समानता और विधियों के समान संरक्षण का अधिकार प्रदान किया गया है। अब आते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ। कहा गया धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग के आधार पर विभेद के बारे में अगर बात आएगी तो क्या है? कह रहे हैं एक अधिकार जिसमें से इसमें वर्गीकृत किया गया है। देखिए जो इसमें जो वर्गीकृत किया गया वो समानता का अधिकार है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही विकल्प हो जाएगा, मैंने आपको अभी बताया है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट, इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। देखिए जो आर्टिकल नंबर पंद्रह है, ठीक है ना, आर्टिकल नंबर जो पंद्रह है उसमें क्या कहा गया है कि धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग में जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध एक मौलिक अधिकार है जिसे समता के अधिकारों के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है। अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अट्ठारह तक अधिकार समता के अधिकारों में सम्मिलित हैं, ठीक है ना। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सोलह की तरफ। सोलह नंबर का प्रश्न क्या कहता है, मद्रास बनाम मद्रास राज्य बनाम दोरायरन उन्नीस सौ इक्यावन के मुकदमे में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के परिणाम स्वरूप निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकारों को संशोधित किया गया है? किस मौलिक अधिकारों को संशोधित किया गया उन्नीस सौ इक्यावन के तहत? तो इसका सही विकल्प हो जाएगा आपका भेदभाव। देखिए ये जो भेदभाव है ना, अस्पृश्यता के बारे में, हालांकि अस्पृश्यता नहीं कहेंगे, भेदभाव अलग चीज़, अस्पृश्यता मतलब हो जाएगा आपको अनटचेबिलिटी, छुआछूत, और भेदभाव का मतलब है जन्म, मूल, वंश के आधार पर। देखते हैं एक्सप्लेनेशन। देखिए एक ये वाद बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो वाद है वो है आपका मद्रास राज्य बनाम चंपकम दोराई राजन उन्नीस सौ इक्यावन के मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के परिणाम स्वरूप भेदभाव के विरुद्ध अधिकार को संशोधित किया गया, जिसमें संविधान पहला संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा दो द्वारा अनुच्छेद पंद्रह के चार जोड़ा गया है और इसके तहत सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों की उन्नति के लिए या अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए राज्य द्वारा विशेष उपबंध कर सकने हेतु प्रावधान किए गए हैं, ठीक है ना। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सत्रह की तरफ। अब देखिए सत्रह नंबर का प्रश्न क्या है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत शैक्षणिक संस्थानों में जिसमें गैर सरकारी व गैर अनुदान प्राप्त की सम्मिलित है, अन्य पिछड़ों अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षण की सुविधा के बारे में बताया गया। अब देखिए यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पर जो पंद्रह का पाँच है इसके बारे में बताया गया है कि आरक्षण के बारे में किसमें, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति में, ठीक है। और सोलह का दो और सोलह के चार के अंतर्गत ये कहा गया था कि आ, जो आर्थिक रूप से जो पिछड़े हैं उनके लिए रिजर्वेशन के द्वारा में एक सौ तीन जो संविधान संशोधन हुआ था। अभी इसके बारे में हम लोग आगे डिटेल करेंगे बात। संविधान के अनुच्छेद पंद्रह के पाँच के अंतर्गत ये कहा गया है कि शिक्षण संस्थानों में जिसमें गैर सरकारी व गैर अनुदान प्राप्त भी सम्मिलित है, अन्य पिछड़ों अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षण की सुविधा के बारे में बताया गया है। प्रश्न नंबर बढ़ते हैं अट्ठारह की तरफ। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार ओबीसी, ठीक है, ओबीसी अदर बैकवर्ड कास्ट या अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण के प्रावधान दिए गए हैं? तो ये किसके अंतर्गत दिए गए हैं, पंद्रह के चार और सोलह के चार में। और जो अभी सवर्ण वर्गों को आरक्षण दिया गया था एक सौ तीन में, वो किसमें था, पंद्रह के छः और सोलह के छः में दिया गया था। ये बात ध्यान रखिएगा, आगे इसका एक्सप्लेनेशन भी देखने को मिलेगा।
अब देखते हैं इसके बारे में एक्सप्लेनेशन। देखिए, जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 के 4 और 16 के 4 के प्रावधानों के अनुसार ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए राज्य की सेवाओं में आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं। 103वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा जोड़े गए अनुच्छेद खंड 15 का 6 तथा 16 के 6 के माध्यम से आर्थिक रूप से दुर्बल वर्गों के लिए आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं। ठीक है, आते हैं 17 नंबर का प्रश्न कह रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता को की प्रत्याभूति कराता है। तो अनुच्छेद नंबर 16 का 3, माफ़ कीजिएगा 16 का 1 और 16 का 2, ठीक है ना, ये अनुच्छेद है 16 का 1 और 16 का 2। ठीक है, इसके बारे में एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए इसमें लिखा गया है, हाँ इसमें लिखा गया है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 16 का 1 और 16 के 2 के तहत राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता की प्रत्याभूति प्रदान की गई है। प्रश्न नंबर 20 आता है कि भाई भारतीय संविधान में जैसा निहित है, तो देखिए इसका हम लोगों को विकल्प पता ही चल गया, विकल्प है इसकी आर्थिक समानता। देखिए भारतीय संविधान में जैसे निहित है, निम्नलिखित में से कौन सा समानता के मौलिक अधिकारों में सम्मिलित नहीं है, तो वह है आर्थिक समानता। एक्सप्लेनेशन देखते हैं थोड़ा। कानून के समक्ष समानता अनुच्छेद 14 के तहत है, सामाजिक समानता अनुच्छेद 15 के तहत है, अवसर की समानता अनुच्छेद 16 के तहत है और मौलिक अधिकार में शामिल है। आर्थिक समानता इनमें से शामिल नहीं है। ठीक है, प्रश्न नंबर आते हैं 21 की तरफ। लिखा है कि कथन एक जो है वो सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक क्षेत्रों में समान आधार निर्मित करने के उद्देश्य से राज्य असमान लोगों के लिए भिन्न व्यवहार कर सकती है, पहला कथन है। दूसरा कारण है लोग समान लोगों में विधिक समान होगी और समान रूप से प्रशासन किया जाएगा। तो सही विकल्प इसका हो जाएगा आपका डी, ए और आर दोनों सही, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। देखिए इसमें देखते हैं एक्सप्लेनेशन कि राज्य सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्रों में समान आधार निर्मित करने के उद्देश्य से असमान लोग जैसे कि गरीब, पिछड़े, वंचित आदि के लिए भिन्न व्यवहार कर सकती है, अर्थात उनको विशेष सुविधाएं दे सकते हैं। देखिए भिन्न व्यवहार का मतलब क्या है, भिन्न व्यवहार का मतलब है विशेष सुविधा देना। ठीक है, अनुच्छेद 16 के 4 और अनुच्छेद 15 के 4 के तहत राज्य द्वारा ऐसे प्रावधान किए गए हैं। हालांकि समान स्तर के लोगों के लिए विधि समान होगी और समान रूप से प्रशासनिक की जाएगी। अनुच्छेद 14 के तहत अगर बात करें तो विधि के समक्ष समानता की बात की गई है और इस प्रकार स्पष्ट है कि अनुच्छेद 1 कथन ए और कारण आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। प्रश्न नंबर आते हैं देखिए 22 है। 22 नंबर का प्रश्न कहता है कि भाई निम्नलिखित में से किसने भारतीय न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार निगमन करने हेतु समक्ष किया है।
समान कार्य के लिए समान वेतन, ये बात बस इतना रखना आपको ध्यान में। संविधान की प्रस्तावना में संयुक्त समाजवादी शब्द है, ठीक है, उसके बारे में देखेंगे बी वाला है, सी वाला है और डी वाला। तो डी वाला कहता है ए बी सी तीनों को अगर मिला के पढ़ा जाए कि समाजवादी, अनुच्छेद चौदह में देखेंगे समता समानता का अधिकार, और अनुच्छेद सोलह में लोक नियोजन में अवसर की समानता, ठीक है, तो ये हो गए सोलह, तो डी है। देखिए ये जजमेंट जो होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन सारे जजमेंट को ध्यान से पढ़िएगा। इसमें बोला गया कि सर्वोच्च न्यायालय ने रणधीर सिंह बनाम भारत संघ उन्नीस सौ बयासी में यह अभिनिर्धारण किया था कि अनुच्छेद चौदह और सोलह को संविधान की प्रस्तावना तथा अनुच्छेद उनतालीस के डी के प्रकाश में अर्थान्वयासी करते हुए समान कार्य के लिए समान वेतन का उद्देश्य सिद्धांत इन अनुच्छेदों से निष्कर्षणीय है, है तथा इसके संगत वर्गीकरण अथवा असंगत वर्गीकरण पर आधारित असमान वेतनमानों के मामले में उचित ढंग से लागू किया जा सकता है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तेईस की तरफ। देखिए भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को निम्नलिखित किस अनुच्छेद के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति मिली है? वो है डी, चौदह और सोलह। अभी मैंने बताया समता समानता का अधिकार, लोक नियोजन में अवसर की समानता। देखिए कितनी बार पूछा गया, यूपी पीसीएस में पूछा गया, यूपी यूडीए एलडीसी एलडीए में पूछा गया, यूपी पीसीएस प्री दो हज़ार तीन में फिर पूछा गया। रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं मैक्सिमम, जो देखिए होता है ना सिक्सटी परसेंट रिपीटेड क्वेश्चन तो होते ही होते हैं, इसमें आप इस बात से आना नहीं कर सकते। बढ़ते हैं, देखिए संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता उन्मूलन किया गया है, तो ये है सत्रह। ये तो बहुत आसानी से आप टैकल कर सकते हैं अगर आपने एक बार भी POLITY को पढ़ रखा है तो, बड़ा चर्चित है ये आर्टिकल। संविधान के अनुच्छेद सत्रह द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है और इस अनुच्छेद में कहा गया है कि अस्पृश्यता का अंत किया जाता है और इसकी किसी भी रूप में आचरण निषिद्ध किया जा सकता है। अस्पृश्यता के उपजी किसी भी निर्योग्यता को लागू करना अपराध होगा जो विधि के अनुसार दंडनीय होगा। ठीक है, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे। भारतीय संविधान में कौन सा जो अनुच्छेद है वो अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है, तो वो है आपके पास आर्टिकल नंबर सत्रह। आर्टिकल नंबर छब्बीस देखते हैं, प्रश्न नंबर छब्बीस आता है, माफ़ कीजिएगा। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के द्वारा अस्पृश्यता की समाप्ति की व्यवस्था की गई है, वो है आपकी सत्रह। चौदह में क्या है समता समानता, पंद्रह में क्या है धर्म मूल वंश जाति लिंग के आधार पर विभेद, सोलह में क्या है लोक नियोजन में अवसर की समानता, सत्रह में क्या अस्पृश्यता का अंत। ठीक है, सत्ताईस नंबर का प्रश्न क्या है? सत्ताईस नंबर का प्रश्न कहता है कि भारतीय संविधान में आर्टिकल नंबर जो सत्रह उसका संबंध किससे है? तो देखिए उसका संबंध है आपका अस्पृश्यता उन्मूलन से। सी ऑप्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल भी हल्के में POLITY को मत लीजिए, आपके हर एग्जाम में काम आएगी, चाहे एनडीए में हो चाहे सीडीएस में हो। मैं इस लेवल के क्वेश्चन ही करा रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा, चाहे UPSI हो, चाहे आपका UP triple S C PET का आने वाला है वो हो, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, उसमें POLITY तो आती ही आती है। जिसमें POLITY आती है, जीएस आती है, उसमें सब में आएगा ये। अब देखिए क्या है छुआछूत के बारे में, छुआछूत के बारे में क्या है, आर्टिकल नंबर सत्रह के अंतर्गत कहा गया है, ठीक है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर उनतीस, कहा गया अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक अधिकार, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तथा सांस्कृतिक अधिकार दिया गया है? तो वो आपको दिया गया है अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीस की तरफ, थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए भारतीय संविधान के भाग तीन में वर्णित मौलिक अधिकारों के तहत अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत अस्पृश्यता का अंत और, और उसका किसी भी रूप में आचरण निषिद्ध घोषित किया गया है। साथ ही अस्पृश्यता से उपजी किसी निर्यातिता को लागू करना संविधान या विधि के अनुसार दंडनीय अपराध माना जाता है। अनुच्छेद सत्रह समानता के मौलिक अधिकारों से संबंधित अस्पृश्यता के निषेध से अछूत समझने वाले व्यक्तियों, विशेषकर जो लोग अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति के लोगों को अछूत समझते हैं, ये एक मौलिक और सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक अधिकार दिया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं तीस के अंतर्गत। प्रश्न नंबर तीस है हमारा, निम्नलिखित मूल अधिकारों के किस संवर्ग में अस्पृश्यता के रूप में किए गए विभेदन के विरुद्ध संरक्षण समाविष्ट है? तो वो है आपका समानता के आदेश, ठीक है, समता समानता। तो समता समानता आर्टिकल नंबर कब से है? आर्टिकल नंबर चौदह से लेकर आर्टिकल नंबर अट्ठारह, ये बात ध्यान रखना है आपको। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर इकतीस की तरफ। कहा गया प्रश्न नंबर इकतीस में कि भारत में अस्पृश्यता का निवारण निम्नलिखित में से किन उपाय द्वारा किया जा सकता है? अस्पृश्यता का निवारण तो देखिए भैया, जान कानून से बंद कर सकते हैं, शिक्षा की उन्नति से कर सकते हैं, कानून बना के कर सकते हैं, मतलब एक दो तीन, तो एक दो तीन ए विकल्प सही है। नौकरियों में प्रवेश दिला कर क्या आप अस्पृश्यता को ख़त्म कर पाएंगे? नहीं, ये तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता, कॉमन सेंस पे है। देखिए भारत में जो अस्पृश्यता का जो निवारण है वो कानून बनाकर शिक्षा की उन्नति कर ले करने से है, जनजागरण द्वारा। जनजागरण का मतलब है लोगों को अवेयर करा के, ठीक है। संविधान के आर्टिकल सत्रह अस्पृश्यता के अंत का प्रावधान करता है। संसद में सिविल अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के द्वारा अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित कर दिया गया है, ठीक है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर बत्तीस की तरफ। निम्नलिखित में से दो कथन है जिसमें से एक कथन ए है तथा दूसरा कथन क्या है, आर है। कथन ए क्या है? अस्पृश्यता संरचनात्मक हिंसा का सबसे बड़ा स्वरूप है। कारण आर के अस्पृश्यता के चलन का जो आधार है वो धार्मिक स्वीकृति है। उपरोक्त कथनों में दिए गए नीचे आपको सही बताना है कि कौन सा इसमें सही होगा।
देखिए इसमें जो आपका सही होने वाला है, इसमें देखिए क्या बोला गया है, इसमें बोला गया है, देखिए पहली बार एक बार फिर से जरा रिपीट करते हैं प्रश्नों को। इसमें कहा गया अस्पृश्यता संरचनात्मक हिंसा का सबसे बड़ा स्वरूप है, बिल्कुल सही है। हिंसक होगा, जब कहीं छुआछूत की बात आएगी तो लोग हिंसक ही होकर एक दूसरे को देखेंगे, जो अस्पृश्यत हैं, जो छुआछूत के लिए जो लड़ रहे हैं। कारण अस्पृश्यता के चलन का जो आधार है वो धार्मिक स्वीकृति है, बिल्कुल सच बात है, धार्मिक स्वीकृति है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो ए आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण भी करता है। देखिए कहाँ पर लिखा है, ये ए आपका लिखा है, तो यही आपका सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर हम लोग नेक्स्ट की तरफ। आ, इसमें देखिए पूरा लिखा है, डिटेल पढ़ना बहुत ज़रूरी है। देखिए डिटेल्ड के पढ़ लेने से क्या होता है ना कि बहुत सारी चीज़ें जो आपकी बुक्स के थ्रू आपकी कम नहीं हो पाती क्लियर, वो आपके क्वेश्चंस में होती है, क्योंकि हर टाइप का क्वेश्चंस यहाँ पर है, हर टाइप के क्वेश्चंस का हर टाइप का वाद है और वादों पे भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। संरचनात्मक हिंसा से तात्पर्य ऐसे सुनियोजित तरीके से है जिनके जरिए सामाजिक सामाजिक ढंग किसी समाज में व्यक्तियों को हानि पहुंचाना और इन्हें अवसर से वंचित करना। संरचनात्मक संरचनात्मक हिंसा आमतौर पर जोहान गाल्टुंग के अनुसार वर्णित एक शब्द है जिसे उन्होंने हिंसा, शांति तथा अनुसंधान उन्नीस सौ उनहत्तर नामक लेख में प्रस्तुत किया था। संरचनात्मक हिंसा के कुछ उदाहरण इस प्रकार है। कौन कौन से उदाहरण है? सबसे पहले है प्रजातिवाद, नस्लवाद, कामुकता, वर्गीकरण, अस्पृश्यता आदि। अस्पृश्यता जिसे आम बोलचाल में छुआछूत भी कहा जाता है, जाति व्यवस्था का एक अत्यंत घृणित पहलू है जो धार्मिक और कर्मकांडी शुद्ध से दृष्टि से शुद्धता एवं अशुद्धता के पैमाने में सबसे नीची माने जाने वाली जातियों के सदस्यों के विरुद्ध अत्यंत कठोर सामाजिक दंडों का विधान करता है और अस्पृश्यता को इसी कारण धार्मिक स्वीकृति भी प्राप्त है। प्रश्न नंबर तैंतीस देख लेते हैं। कहा है भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न वर्ग में आता है? देखिए भिन्न वर्ग का क्या मतलब है? चौदह समता समानता हो गया, पंद्रह धर्म मूल वंश जाति के आधार पर लिंग का विभेद हो गया, सोलह में लोक नियोजन में अवसर की समानता और उन्नीस में आपका क्या है, स्वतंत्रता का अधिकार है। देखिए आप इसको देखेंगे कि जो उन्नीस है वो वर्ग है, उन्नीस के जो अन्य वर्ग है यह स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन करते हैं, जबकि जो अन्य तीन है चाहे चौदह हो, पंद्रह हो, सोलह हो, समानता के अधिकार का वर्णन करते हैं। अन्य अगर दृष्टि से देखें तो पंद्रह, सोलह और उन्नीस केवल नागरिकों के लिए है, जबकि चौदह के लिए उपलब्ध है, जबकि अनुच्छेद चौदह सभी के लिए उपलब्ध है। तो आप ये भी देख सकते हैं। ये क्वेश्चन में थोड़ा सा क्वालिटी है। क्वालिटी क्या थी, वही मैंने अभी आपको बताया कि अगर आप सिर्फ चौदह देखें तो ये देखेंगे कि समता समानता का अधिकार सभी के लिए है। अगर यहाँ देखा जाए पंद्रह, सोलह और उन्नीस तो देखा जाए ये सभी के लिए है। ये क्या है, अनुच्छेद सोलह ये सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक लोगों के लिए है, ठीक है ना। अगर पंद्रह सोलह ये केवल क्या नागरिकों के लिए, जबकि जो चौदह है वो सभी के लिए है।
ठीक है, समता समानता का अधिकार मतलब विदेशियों के लिए भी है, ये बात समझनी है। और जो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत, पंद्रह, सोलह, उन्नीस है वो सिर्फ नागरिकों के लिए। I hope समझ गए होंगे आप बात को। भारतीय संविधान में जो, भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में जो स्वतंत्रता का अधिकार है वो चार अनुच्छेद द्वारा प्रदान किया जाता है। कौन कौन से स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान किया जाता है? देखिए 19 से लेके 22, 16 से 19, 17 से 20, ये तो देखिए ये सब गलत है, ये सब 19 से लेके 22 बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 35 की तरफ। हालांकि इसका एक्सप्लेनेशन देख लेना बहुत ज़रूरी है, तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। देखिए इसमें क्या कहा गया है एक्सप्लेनेशन में, हम्म, कहा गया है कि भारतीय संविधान के भाग 3 के तहत अनुच्छेद 19 से 22 तक स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करता है। अनुच्छेद 19 में भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता समेत 6 प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान की गई है। ठीक है, अनुच्छेद 20 में अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है। अनुच्छेद 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है। 19 के का के अंतर्गत शिक्षा का अधिकार है। 20 में क्या है? दोष सिद्धि के संबंध में। 21 में क्या है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है और 21 के का में शिक्षा का अधिकार है। और 22 के अंतर्गत कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध के संरक्षण के बारे में। प्रश्न नंबर 35, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में है? तो आर्टिकल 19। ठीक है, अब आर्टिकल 19 के बारे में क्या कहा गया है? अनुच्छेद 14 क्या है? सभी के लिए, चाहे विदेशी हो चाहे भारतीय हो। आर्टिकल 21 क्या है? ये स्वतंत्रता तो है लेकिन किसकी? केवल नागरिकों के लिए है। ठीक है, तो ये सारे जो कुछ पॉइंट्स है इस पर हम लोग बात कर रहे थे। 36 नंबर पे है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता बताता है? देखिए 19 है जो प्रेस की स्वतंत्रता भी बताता है, समाचार की स्वतंत्रता जिसको बोलते हैं, वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता बोलते हैं, मीडिया की स्वतंत्रता होती है। तो इसका देखिए ए उत्तर बिल्कुल सही था। ठीक है, इसका थोड़ा एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि संविधान में प्रत्यक्ष रूप से प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है, किंतु 19 का एक का जो का पार्ट है इसमें वर्णित है कि वाक अभिव्यक्ति, वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता के अधिकारों में न्यायालय द्वारा इसको निहित माना गया है। आते हैं आर्टिकल प्रश्न नंबर 37 में, संविधान का कौन सा जो वही आर्टिकल है वो आपकी प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है, आपको भी पता चल गया होगा 19 है। प्रश्न बढ़ते हैं 38 की तरफ, भारत का संविधान स्पष्टता जो प्रेस की स्वतंत्रता फिर से बता रहे हैं 19 का ए के ए पार्ट में बोला गया। ठीक है, आते हैं ज़रा प्रश्न नंबर उनतालीस में, भारत में समाचार पत्रों की स्वतंत्रता जो वो किस आर्टिकल में है, फिर से 19 का ए पार्ट। देखिए कितने टाइम्स क्वेश्चन में पूछा गया है। उच्चतम न्यायालयों की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडे को फहराना 19 डैश के तहत नागरिकों का मौलिक अधिकार है, वो है 19 एक के तहत है। देखिए एक वाद था, इसको बोलते हैं झंडा संहिता। नवीन जिंदल बनाम भारत संघ का एक वाद था। इस वाद में कहा गया था कि उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडे को फहराना अभिव्यक्ति की का प्रतीक है।
जो संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक के का के तहत हर नागरिकों का मौलिक अधिकार भी है। ठीक है, स्वतंत्रता के अधिकार के भाग इकतालीस नंबर में है, निम्नलिखित में से कौन सा बिना हथियार के शांतिपूर्ण ढंग से इकट्ठा होने की स्वतंत्रता के अंतर्गत नहीं आता है? कौन सा नहीं आता है? वो है आपका घेराव अफसर जो अपना कर्तव्य निभा रहे हो। हाँ, कोई भी सरकारी अधिकारी जो अपना कर्तव्य निभा रहे हो उसका घेराव नहीं कर सकते। देखिए उन्नीस एक के खा में बोला गया है कि शांतिपूर्ण एवं निरायुध सम्मेलन की स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लेख है। साथ ही जो आर्टिकल उन्नीस एक में शांतिपूर्ण व निरायुध सम्मेलन की स्वतंत्रता के अधिकार के प्रयोग पर भारत की प्रभुता, अखंडता या लोक व्यवस्था के हितों में युक्त युक्त निर्बंधन का अधिरोपित करने वाली विधियों का राज्य शक्ति को दी गई है। आर्टिकल प्रश्न नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से किस आधार के कारण नागरिकों की विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है? तो देखिए, भारत की संप्रभुता, लोक व्यवस्था, न्याय न्यायपालिका का अपमान या अवांछनीय आलोचना या उपरोक्त सभी। तो सही विकल्प हो जाएगी अवांछनीय आलोचना। ठीक है, देखिए उन्नीस के दो के तहत कहा गया है कि नागरिकों की विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर भारत की संप्रभुता व अखंडता, राज्य की सुरक्षा, विदेशी राज्यों की से मित्रतापूर्वक संबंध, लोक स्वास्थ्य, शिष्टाचार, सदाचार के हितों में अपना अदालतों की अवमानना, मानहानि या किसी अपराध को उद्दीपन के आधार पर युक्त युक्त प्रतिबंध लगाया जा सकता है। प्रश्न नंबर आते हैं तैंतालीस में कहा गया है कि भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से बताता है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के बारे में है तो आर्टिकल नंबर आएगा इक्कीस। ठीक है, बीस आपका क्या है? अपराधों से दोष सिद्ध के संबंध में। इक्कीस है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। इक्कीस का क्या है? शिक्षा से संबंधित है। ठीक है, <clears throat> देखिए इसमें है कि बाईस में है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी के बारे में। देखिए भारतीय गणराज्य के संविधान के अनुच्छेद इक्कीस में प्राण एवं दैहिक प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है, जिसको बोलते हैं protection of life and personal liability. और इसके अनुच्छेद के अनुसार किसी व्यक्ति को उनके प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जा सकता है, अन्यथा नहीं कर पाएंगे। जो आर्टिकल नंबर उन्नीस है उसमें वाग अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के विषय में कुछ अधिकारों का संरक्षण दिया गया है। अनुच्छेद बीस अपराध के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण और अनुच्छेद इक्कीस कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण के बारे में बताया गया है। देखिए जो चवालीस है इसमें भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया है? तो वो है आपका सी। सी मतलब इक्कीस। इक्कीस का मतलब क्या हो गया? इक्कीस का मतलब हो गया आपका प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के बारे में। ठीक है, देखिए ये इसमें है कि साम्यिक विधि प्रक्रिया या शब्दावली का जो प्रयोग किया गया है, इस इस शब्द को ध्यान रखना है, इस शब्द की वजह से आर्टिकल इक्कीस को याद किया गया है। ठीक है, इस क्वेश्चन में पैंतालीस नंबर का प्रश्न है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो व्यक्ति के विदेशी यात्रा के लिए अधिकारों को संरक्षण प्रदान करता है? तो वो है 21, ये ध्यान रखिएगा 21, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के बारे में। देखो एक जजमेंट आया था, आप समझिए, जजमेंट था ये कि सतवंत सिंह बनाम असिस्टेंट पासपोर्ट ऑफिसर नई दिल्ली तथा मेनका गांधी बनाम भारत संघ के मामलों में यह निर्धारित किया गया कि अनुच्छेद 21 में दैहिक स्वतंत्रता शब्दावली में संरक्षण अर्थात इच्छा अनुसार कभी भी तथा कहीं पे भी अधिकार है और इसमें विदेशी भ्रमण भी किया जा सकता है। छियालीस में देखेंगे कि निम्नलिखित में से किसे सर्वोच्च न्यायालय ने मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी है? आवास का अधिकार, विदेशी यात्रा का अधिकार, समान कार्य के लिए समान वेतन का अधिकार। तो बिल्कुल इसका ए, बी और सी तीनों सही है। बढ़ते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, काफ़ी अच्छा एक्सप्लेनेशन है। देखिए चमेली सिंह बनाम उत्तर प्रदेश वाद में एक निर्णय दिया गया था। इस निर्णय के अनुसार इसका मतलब ये था कि आर्टिकल नंबर 21 में जो मूल अधिकार हैं वो न्यायालय के अनुसार उसमें वह वह घर शामिल है जहां वो गर्मा वह गर्मापूर्ण अपने जीवन जी सके। सतवंत सिंह बनाम असिस्टेंट पासपोर्ट ऑफिसर नई दिल्ली में और मेनका गांधी बनाम भारत संघ वाले वाद में निर्णय दिया गया कि विदेश यात्रा का जो अधिकार है वो 21 के अंतर्गत मूल अधिकार है, ठीक है ना। और देखेंगे समान कार्य के लिए समान वेतन, यद्यपि संविधान के आर्टिकल उनतालीस के घ के तहत राज्य नीति के निदेशक तत्वों का भाग है, तथापि रणधीर सिंह बनाम भारत संघ के बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि संविधान की प्रस्तावना अनुच्छेद उनतालीस के घ के आलोक के आलोक में अनुच्छेद 14 व 16 को पढ़ने से समान कार्य के लिए समान वेतन का सिद्धांत प्राप्त होता है। उत्तर प्रदेश में लोक सेवा आयोग की जो अपनी प्रारंभिक परीक्षाएं थी, इसमें जो पूछा गया प्रश्न था उसमें समान कार्य के लिए समान वेतन को उपयुक्त उपबंधों के तहत सर्वोच्च न्यायालय द्वारा परिभाषित या निगमित मौलिक अधिकार माना गया है, इसलिए इसका विकल्प डी है। देखिए आयोग क्या करता है ना, कभी-कभी अपने आंसर्स बदल देता है। तो आप देखिए जैसे वो वाला विवादित प्रश्न था जो अभी हम लोगों ने किया था, जिसमें आर्टिकल नंबर 14 था, 16 था, फिर आपका आर्टिकल नंबर 19 था, ठीक है ना। तो उस उसमें थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट था। अगर आप अपने नज़रिए से सोचेंगे तो 14 नंबर सभी के लिए है, बाकी सब नागरिकों के लिए। अगर उनके नज़रिए से देखेंगे तो 19 नंबर स्वतंत्रता है, बाकी सब नागरिकों के लिए। तो ये कुछ कॉन्फ्लिक्ट रहते हैं कुछ क्वेश्चन में ही। निम्नलिखित अधिकारों में से कौन सा अधिकार अनु, अनुच्छेद 19 के एक डी को अनुच्छेद 21 से मिलाकर पढ़ने से प्राप्त होता है? तो देखिए इसमें है कि विदेशी यात्रा का अधिकार। बी आपसे देखिए कहा गया कि शरण पाने का अधिकार है, एकांतर का अधिकार या सूचना प्राप्त करने का अधिकार है, तो सी विकल्प सही है। कह रहे हैं कि अनुच्छेद 21 एक डी को अनुच्छेद 21 के साथ मिला के पढ़ा जाए तो एकांतता एकांतता का अधिकार समझ में आता है, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए इन चारों में से किसी भी अधिकार का उल्लेख अलग से अथवा स्पष्टता मूल अधिकार में से नहीं हुआ, ये तो आपको भी पता है, सबको पता है। किंतु उच्चतम न्यायालय ने अपना सृजनात्मक निर्वाचन द्वारा इस चारों अधिकारों को मूल अधिकारों के अंतर्निहित माना है। विशेषकर अनुच्छेद 21 के प्राण में दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण, protection of life and personal liberty के अधिकार के अंदर इन चारों अधिकारों को भी विभिन्न निर्णयों के द्वारा शामिल माना गया है। गोविंद बनाम मध्य प्रदेश राज्य वाद में 1975 में तथा मलक सिंह एवं अन्य बनाम पंजाब एवं हरियाणा वाद में 1980 में आदि में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यह भी निर्धारित किया गया कि संविधान के अनुच्छेद इक्कीस एक उन्नीस एक के डी भारत एवं राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आवास संरचना का अधिकार को अनुच्छेद 21 या जीवन के अधिकार से मिलाकर पढ़ने पर एकांतता या निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी प्राप्त होती है। तो इसमें जस्टिन ए के एस पट्टाभी स्वामी बनाम भारत संघ वाद में आधार मामले में भी अगस्त 2017 में सर्वोच्च न्यायालय की नौ सदस्यीय संविधान पीठ की निजता अधिकारों को संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत तथा संविधान के भाग तीन के द्वारा गारंटीकृत स्वतंत्रता का भाग मानते हुए इस पे स्पष्टता संवैधानिक संरक्षण प्रदान किया। देखिए कौन कौन से आपके पास आर्टिकल 21 के अंतर्गत नए नए वाद जो नए नए अधिकार जुड़े हैं। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता में देखिए अच्छे पर्यावरण की भी आपको है, इसमें इसमें शीघ्र विचारण करना, विधि की सहायता प्राप्त करना, एकांत कारावास के विरुद्ध पैरों में डंडा बेड़ी डालने के लिए विरुद्ध, फांसी के विलंब के विरुद्ध अधिकार, अभिरक्षा में हिंसा के विरुद्ध अधिकार, पीने योग्य पानी का अधिकार, अच्छी सड़कों का अधिकार, प्रतिष्ठा का अधिकार, ठीक है। एक चिकित्सा, एक चिकित्सक द्वारा घायल को चिकित्सीय सहायता, ये क्या आर्टिकल 20 के अंतर्गत है, आर्टिकल 21 के अंतर्गत याद होगा। अगर आप मूल विधि मेरी वीडियो देखते हैं तो मूल विधि में मैंने जब यातायात अधिनियम पढ़ाया था तो मैंने उसका जिक्र किया था गोल्डन आवर का, तो वहाँ पर वो आर्टिकल 21 के अंतर्गत है। कार्यस्थल पर महिलाओं के लैंगिक उत्पीड़न के विरुद्ध अधिकार, ठीक है, तो ये भी है। देखिए बात करते हैं 48 में निजता के अधिकार को जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत भाग के रूप में संरक्षित किया जाता है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किससे उपयुक्त कथन सही एवं समुचित ढंग से आर्थिक होता है? देखिए यहाँ पर आके जो पहला वाला आर्ट अनुच्छेद है उसको देखेंगे हम लोग। अनुच्छेद चौदह एवं संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन उपबंध द्वारा है। बी में है अनुच्छेद सत्रह एवं जो आपका चौथे राज्य के नीति निर्देशक तत्वों द्वारा है। या अगर हम लोग बात करें अनुच्छेद 21 एवं तीसरे में गारंटी की नई स्वतंत्रताओं के बारे में है, तो देखिए इसका सही विकल्प हो जाएगा सी। इसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए उपयुक्त दिए गए जो कथन है वो आर्टिकल अनुच्छेद 21 एवं भाग तीन में गारंटी की गई स्वतंत्रताओं के अंतर्गत सही एवं जो समुचित ढंग से आर्थिक होता है। और 24 अगस्त 2017 को सर्वोच्च न्यायालय ने नौ सदस्यीय विधान पीठ ने भी निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा प्रदान किया था। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर उनचास की तरफ। कह रहे हैं भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपनी पसंद की जो व्यक्ति से विवाह करने के लिए आपको अधिकार देता है, तो वह आपके पास आर्टिकल नंबर कौन सा हो जाएगा? आर्टिकल नंबर आपका है 21, ठीक है ना, सही विकल्प है आपका आर्टिकल नंबर 21। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर हम लोग इसको दे, एक्सप्लेन देख लेते हैं। 27 मार्च 2018 को गैर सरकारी संगठन शाही शक्ति वाहिनी बनाम भारत संघवाद में उच्चतम न्यायालय ने जीवन साथी चुनने के अधिकार को मूल अधिकार मानते हुए इसे अनुच्छेद 21 में निहित किया है। अब आते हैं आर्टिकल नंबर 50। ये आज का जो क्वेश्चन है मूल अधिकार का, ये आखिरी प्रश्न है। इसके बाद में हम लोग आएंगे नीति निर्देशक तत्व को करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 21 के दायरे में नहीं आता है? तो वो कौन आता है? मृत्युदंड 21 के दायरे में नहीं आती है। इसको बात ध्यान रखने वाली बात है, ठीक है। बढ़ते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के टॉपिक पे। आइए चलते हैं जरा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को करते हैं। देखिए इसमें बोला गया है कि भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद इक्यावन छत्तीस से लेकर इक्यावन के तहत राज्य के नीति निर्देशक तत्व का प्रावधान है और इसे आयरलैंड से लिया गया है। नीति निर्देशक जो तत्व है वो अनुच्छेद सैंतीस से स्पष्ट होता है, ठीक है। इसके प्रमुख जो पक्ष है वो है नीति निर्देशक तत्वों के उपबंध न्यायालय द्वारा लागू नहीं होते हैं, तथापि इसके जो द्विसिद्धांत देशों के संचालन में मूलभूत हैं तथा जो तीन हैं वो राज्य के कर्तव्य हैं जो कि वह सिद्धांतों को कानून बनाकर लागू करते हैं। अनुच्छेद अड़तीस में देखेंगे तो राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। अनुच्छेद उनतालीस में देखेंगे तो राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति निर्देशक तत्व हैं, जैसे कि पुरुष और स्त्री को समान रूप से आजीविका प्राप्त हो, ठीक है। इसके बारे में हम लोग देखेंगे आजीविका प्राप्त हो। आगे देखेंगे कि देखिए लिखा है संसाधनों का वितरीकरण, ठीक है, न्याय उपबंध, ठीक है, न्याय उपबंध के बारे में है यहाँ पर। आर्थिक विकेंद्रीकरण हो और स्त्री और पुरुष को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया गया, बालक हेतु कल्याणकारी कार्य आदि, ठीक है। अनुच्छेद उनतालीस का काम में बोला गया है न्याय, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता। विधिक का मतलब होता है कानूनी सहायता। आर्टिकल जो 40 है उसमें कहा गया है कि देखिए ग्राम पंचायतों के गठन के बारे में प्रावधान है आर्टिकल 40 में। अनुच्छेद अगर हम लोग इसकी बात करेंगे 41 में तो राज्य की कुछ दशाओं में काम, शिक्षा एवं लोक सहायता पाने के अधिकार को प्राप्त करने का उपबंध किया गया। आर्टिकल 42 है राज्य काम की न्याय संगत और मानवोचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता काम की न्याय संगत और मानवोचित दशाओं के बारे में है। आर्टिकल अगर हम लोग बात करेंगे तैंतालीस के अनुसार तो राज्य कर्मचा कर्मकारों को उचित मजदूरी तथा कुटीर उद्योग के संवर्धन करने का प्रयास करेगा।
तैंतालीस का का राज्य उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों की भागीदारी सुनिश्चित करेगा। आर्टिकल इकतालीस के अनुसार राज्य भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता लागू करने का प्रयत्न करेगा। आर्टिकल 45 है, उसमें क्या कहा गया है कि छः वर्ष से कम आयु के बालकों के लिए प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख और शिक्षा का प्रबंध करेगा। आर्टिकल जो 46 के अंतर्गत कहा गया है कि राज्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य दुर्बल वर्गों के हेतु आर्थिक शिक्षा की अभिवृद्धि करेगा। सैंतालीस में राज्य के पोषाहार स्तर, जीवन स्तर ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य सुधारने का प्रश्न करेगा। अड़तालीस में राज्य कृषि पशुपालन को आधुनिक तथा वैज्ञानिक ढंग से संगठित करने का प्रयत्न करेगा। गाय, बछड़े, अन्य दुधारू पशु, मवेशियों को प्रतिषेध मारने का। आर्टिकल 48 के अनुसार राज्य देश के पर्यावरण एवं संरक्षण, संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीव रक्षा करने का प्रयास करेगा। आर्टिकल उनतालीस के अंतर्गत है कि राज्य राष्ट्रीय महत्व के स्मारक स्थानों और वस्तुओं को संरक्षण प्रदान करेगा। ठीक है। आर्टिकल 50 है कि इसके अंतर्गत लोक सेवाओं में न्यायपालिकाओं और कार्यपालिकाओं का गठन अलग अलग करा जाएगा। और अनुच्छेद इकतालीस क्या है, या आर्टिकल इकतालीस है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि की जाएगी। ठीक है। अब आइए इसको जरा देख लेते हैं कि मौलिक अधिकार नीति निर्देशक तत्व में अंतर क्या है। देखिए मौलिक अधिकार जो हैं वो आपके भाग तीन में है, ठीक है, ये भाग चार में है। नीति निर्देशक तत्व अमेरिका से लिए गए, आयरलैंड से लिए गए हैं। इसमें प्रवृत्ति नकारात्मक, इसमें सकारात्मक है। ये वाद योग है या गैर वाद योग है या अवाद योग है, मतलब ये न्यायालय में लागू कराई जा सकती है, न्यायालय में लागू नहीं हो सकता। कानूनी रूप से मान्य है, राजनीतिक रूप से मान्य है, नैतिक और राजनीतिक मान्यता लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता नहीं है, लागू करने के लिए विधान की बनाने की आवश्यकता है। व्यक्तिगत कल्याण को प्रोत्साहन देता है, सामाजिक एवं आर्थिक कल्याण को प्रोत्साहन देता है। नागरिकों को स्वतः प्राप्त है, ये सरकार द्वारा सरकार द्वारा लागू करने के लिए नागरिकों को प्राप्त होता है। तो ये यहाँ तक का आप नीति निर्देशक तत्व और इसमें अंतर देख लिया मौलिक अधिकारों में। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगी ये इसके प्रश्न उत्तर पे होगी, जो कि आपको पता है कि नीति निर्देशक तत्व के प्रश्न होंगे। तो I hope आपने वीडियो पूरी देखी होगी। Thanks a lot, keep watching, God bless you all.